ओके, तो अभी ऐसे बहुत सारे नीट एस्पिरेंट हैं जो अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करके लास्ट 75 डेज या फिर 7 डेज नीट एग्जाम में 500 या फिर 550 स्कोर करना चाहते हैं। तो क्या ये पॉसिबल है इतने दिनों में, अगर ज़ीरो से स्टार्ट करता है या फिर पहले थोड़ा बहुत स्टडी कर रखा हो? देखो, ये बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन कुछ कंडीशंस का ध्यान में रखना ज़रूरी है, तभी ये पॉसिबल हो सकता है। तो देखो, इस वीडियो में मैं सब कुछ कवर करने वाला हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा, उसी के साथ सब्जेक्ट वाइज आपको कितना मार्क्स लाना है और साथ ही साथ सब्जेक्ट वाइज आपका अप्रोच कैसा होना चाहिए, स्ट्रेटेजी कैसा रहना चाहिए और कैसे स्टडी करना है, सब कुछ बताऊंगा। लेकिन उससे पहले इतने मार्क्स लाना तभी पॉसिबल हो सकता है जब आप पूरी तरह से सीरियस होते हो और आपका माइंडसेट बिल्ड कर लेते हो। देखो, अभी टाइम कम है तो मेहनत आपको करना ज़रूरी है और अभी जितने भी चीज़ों में आप एक्स्ट्रा टाइम देते हो, यानी कि मोबाइल वगैरह में इधर उधर करके टाइम वेस्ट करते हो, तो सब कुछ छोड़ना है। बस फोकस होना चाहिए आपका नीट के ऊपर, बिकॉज आप इतने मार्क्स लाना चाहते हो तभी पॉसिबल है। ऐसा नहीं कि आपने स्ट्रेटेजी वाला वीडियो देख लिया, बस छोड़ दिया और आप स्टडी नहीं कर रहे हो, तो भाई ये पॉसिबल नहीं है। मेहनत करना ज़रूरी है, अगर मेहनत नहीं करोगे तो पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात ये, ये वीडियो सिर्फ उन सब स्टूडेंट के लिए है जो लोग 500 या फिर 550 स्कोर करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप पहले से स्टडी कर रहे हो और आप 620 प्लस स्कोर करना चाहते हो तो उसके लिए अलग स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो बात करता हूँ कि आपको कैसे करना है। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको ध्यान में रखना है और करना ज़रूरी है। सबसे पहले आपको एनसीईआरटी बिल्कुल मिस नहीं करना है, एनसीईआरटी करना ज़रूरी है। उसी के साथ आपको लास्ट 20 ईयर्स या फिर 30 ईयर्स का जो है पीवाईक्यूज रखना ज़रूरी है और उसी के साथ आपको डेली बेसिस पे 150 से लेकर 200 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। फास्टेस्ट वे से कैसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो वो मैं आपको आगे बताऊंगा, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। फोर्थ पॉइंट, आपको जो है वीकली बेसिस पे एक से दो मॉक टेस्ट देना जरूरी है और उसी के साथ अगर आप चाहो तो अभी आप कोई कोर्स ज्वाइन कर सकते हो या फिर अगर आप चाहो तो यूट्यूब का भी हेल्प ले सकते हो। अब बात आती है कि आपको सब्जेक्ट वाइज कितने मार्क्स लाने की जरूरत है या फिर अप्रोच कैसा रहना चाहिए। देखो, सबसे पहली बात, बायोलॉजी इन तीनों सब्जेक्ट में ईजी सब्जेक्ट है, जिसमें अगर आप चाहो तो 320, 330 प्लस मार्क्स ला सकते हो ईजिली, अगर आप सही तरीके से पढ़ते हो और उतने क्वेश्चन सॉल्व करने लायक आते ही है। बस सही से पढ़ना ज़रूरी है, राइट। कैसे पढ़ना है आगे तो बताऊंगा ही। उसके बाद अगर मैं केमिस्ट्री की बात करूँ तो केमिस्ट्री में हो सकता है कि फिजिकल केमिस्ट्री में आपको दिक्कत हो, लेकिन फिजिकल केमिस्ट्री फार्मूला बेस आते हैं, अगर आप सही से पढ़ोगे तो उसमें भी आप अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो। तो आपको केमिस्ट्री में 110 से लेकर 120 प्लस स्कोर करना ज़रूरी है और ये पॉसिबल भी है, ईजी भी हो सकता है। बस कुछ चैप्टर्स जो मैं आपको बताऊंगा उन सबको पढ़ना ज़रूरी है और इसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो लाने वाला हूँ कि कौन से ईजी चैप्टर्स हैं जिसको पढ़ के आप ईजिली 110 या फिर 120 प्लस स्कोर कर सकते हो, तो उस वीडियो को भी ज़रूर देख लेना, राइट। उसके बाद अगर मैं फिजिक्स की बात करूँ तो आपको जो है फिजिक्स में 90 से लेके 110 प्लस स्कोर लाना ज़रूरी है अगर आप 500 या फिर 550 स्कोर करना चाहते हो। 500 करना चाहते हो तो आप 90 भी लाओगे तो बहुत है। और मानता हूँ कि फिजिक्स हो सकता है आपके लिए डिफिकल्ट हो, स्पेशली मैकेनिक्स पार्ट, लेकिन मैकेनिक्स के अलावा भी आप इजीली 90 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप सही से करते हो और स्पेशली उन सब चैप्टर्स के लिए वीडियो आ जाएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लेना। लेकिन फिलहाल आपको सबसे पहले करना जरूरी है कि आपको वेटेज वाइज सारे चैप्टर्स का लिस्ट बना लेना है। तो वेटेज वाइज चैप्टर्स का लिस्ट ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। अब बात आती है कि आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना कैसे है, उसके बारे में बात करता हूँ। देखो, फास्टेस्ट वे से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए जो कि मैं सबसे ज़्यादा रिकमेंड करूँगा और आपका टाइम भी बचेगा, वो ये है कि MemoNeet app का आप हेल्प ले सकते हो और ये मैं आपको बहुत ज़्यादा रिकमेंड करूँगा। तो MemoNeet app में आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए रिकमेंड क्यों कर रहा हूँ, अभी मैं आपको एग्जाम्पल देके बताता हूँ। तो अभी मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाला हूँ, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि membrane proteins do not set up a concentration gradient, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स का ऑप्शन दिया गया है। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने आंसर दिया, ठीक है, तो यहाँ पे आंसर मेरा राइट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि राइट क्यों हुआ और ये क्वेश्चन कौन से पेज से पूछा गया, एनसीईआरटी से कौन से क्लास से पूछा गया है। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है और फास्टेस्ट वे से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। और उसी के साथ अगर आप कोई क्वेश्चन गलत कर देते हो, सपोज यहाँ पे जैसे कि क्वेश्चन पूछा गया है, एक क्वेश्चन में दिया गया, उसके बाद मैं अगर यहाँ पे आंसर गलत कर दे रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मुझे बोल दिया गया है कि ये गलत क्यों है, एक्सप्लेनेशन दिया गया है और उसी के साथ कौन से क्लास से पूछा गया है, एनसीईआरटी के कौन से पेज से पूछा गया है। इससे क्या होगा कि आप डायरेक्ट एनसीईआरटी के उस पेज में जाके इस क्वेश्चन से रिलेटेड पॉइंट को क्लियर कर सकते हो, सारा कंफ्यूजन क्लियर करके क्वेश्चन प्रैक्टिस करके फिर से दोबारा जो है अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। इससे क्या होगा कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर भी हो जाएगा और कहीं पे कोई कंफ्यूजन होगा तो आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इससे आपका टाइम भी बचेगा और फास्टेस्ट वे से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। और साथ ही साथ एनसीईआरटी के हर एक लाइन से क्वेश्चन मिल जाएगा इसमें, तो आप हर तरह के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हो और कम टाइम में करने वाले हो। तो इस ऐप में फायदा ये भी है कि बायोलॉजी के लिए ना हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन मिल जाएगा। और साथ ही साथ केमिस्ट्री के फिजिकल केमिस्ट्री के फॉर्मूलाज के लिए और ऑर्गेनिक नेम रिएक्शंस के ना अलग से सेक्शंस मिल जाएगा, जिसके थ्रू जो है आप फॉर्मूला को याद कर सकते हो, उसके बाद प्रैक्टिस कर सकते हो और अच्छे से याद भी रख सकते हो फॉर्मूलाज को, जिसके थ्रू आप फॉर्मूला को कभी भूलने वाले नहीं हो। और उसी के साथ फिजिक्स के लिए ना आपको जो है इंपॉर्टेंट जितने भी चैप्टर्स हैं ना उनके लिए लेक्चर मिल जाएगा और साथ ही साथ लास्ट थर्टी टू ईयर्स का जो है पी वाई क्यूज भी मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप फिजिक्स को मास्टर कर सकते हो। और फिजिक्स के फॉर्मूलाज के लिए भी आपको सेम ऑप्शन मिलने वाला है, थ्री स्टेप्स के थ्रू आप फॉर्मूला को याद भी कर सकते हो, प्रैक्टिस भी कर सकते हो। इससे क्या होगा कि आप तीनों सब्जेक्ट में अच्छे से मास्टरी भी कर सकते हो, अच्छा खासा स्कोर भी कर सकते हो, कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। और उसी के साथ इनका जो टेस्ट सीरीज है ना वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है और वीकली बेसिस पे मॉक टेस्ट दे सकते हो। और क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे और असर्शन एंड रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन तो काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगा इसमें, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो, राइट। तो इस ऐप का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हो। और साथ ही साथ मेरा कोड Subscription लेते हो अगर अप्लाई करते हो ARYAN300 तो आपको एक्स्ट्रा थ्री हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। ओके, तो अब बात करता हूँ अभी आपका स्ट्रेटेजी कैसा होना चाहिए। देखो, मान लेता हूँ कि अभी आपके पास सेवेंटी फाइव डेज है, अगर एटी डेज है तो उसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हो। तो फर्स्ट के जो फाइव डेज होगा ना, आप इसमें ज़्यादा फोकस रखोगे बेसिक्स क्लियर करने के ऊपर। अगर आपका बेसिक्स क्लियर नहीं है, बेसिक्स को अच्छे से रिवाइज कर लो और उसी के साथ आपको जो है कंसिस्टेंसी मैनेज करने का कोशिश करना है। अब कंसिस्टेंसी मैनेज करने के लिए आप क्या कर सकते हो, पोमोडोरो टेक्निक को फॉलो कर सकते हो, यानी कि 25 मिनट स्टडी करोगे, 5 मिनट्स ब्रेक लोगे, या फिर 50 मिनट स्टडी करोगे, 5 मिनट ब्रेक लोगे। इससे क्या होगा कि आप टाइम गैप देके स्टडी करोगे ना तो आपका मन भी लगा रहेगा और आपको बोरिंग भी फील नहीं होगा। तो इस टेक्निक को फॉलो करना, कंसिस्टेंसी ऑटोमेटिक मैनेज हो जाएगा। और कंसिस्टेंसी मैनेज करने के लिए ज़रूरी है कि आपका माइंडसेट ज़रूर होना चाहिए कि आपको मार्क्स लाना है किसी भी तरह से। देन आप जो है फर्स्ट के 25 डेज में क्या करोगे कि आप जो है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में मैक्सिमम टाइम दोगे, बिकॉज अगर आप स्टार्टिंग में फिजिक्स केमिस्ट्री कर लेते हो ज़्यादा से ज़्यादा तो आपको लास्ट के ऊपर प्रेशर नहीं आएगा और उस वक्त आप बायोलॉजी में ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हो। फर्स्ट के 25 डेज में आप फिजिक्स केमिस्ट्री में मैक्सिमम टाइम देना और जितने भी लॉन्ग टाइप के चैप्टर्स है जिसका वेटेज ज़्यादा है उन सब चैप्टर्स को पहले कर लेना, ठीक है। उसके बाद सेकंड 25 डेज में आप जो है बायोलॉजी में मैक्सिमम टाइम दोगे। इस वक्त अगर आप बायोलॉजी पढ़ोगे तो क्या होगा, एग्जाम से आप डेढ़ महीना पहले पढ़ रहे हो तो आपको याद भी रहेगा। एग्जाम से 5-10 दिन पहले अगर अच्छे से रिवाइज कर लेते हो तो पूरी तरह से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे एग्जाम में, तो इससे आपका फायदा होगा, ठीक है। फर्स्ट टेस्ट वैसे कैसे बनना आगे बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद लास्ट के 25 डेज या फिर 20 डेज में क्या करोगे कि आप रिवीजन पे मैक्सिमम फोकस रखोगे और कुछ कुछ चैप्टर्स अगर आपका बाकी है, कुछ क्वेश्चंस में कंफ्यूजन होता है तो उससे रिलेटेड टॉपिक को आप एक्स्ट्रा करके स्टडी कर सकते हो, लेकिन मैक्सिमम फोकस आपका रिवीजन पे रहना चाहिए। तो ये आपका कुछ इस तरह का स्ट्रेटेजी होगा। लेकिन बात करता हूँ कि अभी आपको स्टडी कैसे करना है ताकि फास्टेस्ट वे से चैप्टर कंप्लीट हो। देखो, आपको तो सारे चैप्टर्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, बायोलॉजी में हो सकता है सारे चैप्टर्स पढ़ना पड़े, लेकिन उतना ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। वेटेज वाइज चैप्टर्स का वीडियो बना रखा हूँ, उसको जरूर देख लेना, उसके अकॉर्डिंग पढ़ सकते हो। तो आप बायोलॉजी के लिए क्या करोगे, आपको जो है यहाँ पे रीडिंग मारना जरूरी है एनसीईआरटी को, एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन रीडिंग मारना जरूरी है, इसको मिस मत करना। और वैसे भी आप MemoNeet का हेल्प लोगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। और उसी के साथ आपको स्टडी करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको वन शॉट वीडियोस के थ्रू लेक्चर देखना है, लेक्चर के थ्रू आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हो, देन आप एनसीईआरटी को रीडिंग मारोगे, देन जो है आप उसी को रिकॉल करोगे अच्छे से क्या क्या पढ़े, उसके बाद जो है आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे और उसी के साथ जो है कुछ पीवाईक्यूज करोगे। इससे क्या होगा कि आपका कॉन्सेप्ट भी बिल्ड होगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर रहे हो, पीवाईक्यूज भी कर रहे हो। उसके बाद अगर मॉक टेस्ट दोगे तो आपका काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा और चैप्टर भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो वन शॉट वीडियोस के थ्रू कैसे पढ़ना है डिटेल में मैंने बता रखा है, उस वीडियो को जाके देख लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये तरीका आप तीनों सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करोगे। अगर फिजिक्स के लिए अलग से पढ़ना चाहते हो किस तरह से पढ़ना है, इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो भी चैप्टर्स का वीडियो बनाऊंगा ना उस वीडियोस को देख लेना, उन सारे चैप्टर्स को पढ़ोगे तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री में इजीली अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो और आपके लिए ईजी भी हो सकता है पढ़ना। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया। कुछ कंफ्यूजन है या फिर कुछ पूछना मुझसे मिस हो गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, राइट। और अगर आप पर्सनली हेल्प चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। तो बस मुझे आपको ये बतानी थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.